हमेड रेसिपी में आप लोग का स्वाधत है आज मैं बनाने जा रहे हूं पोरी कियम केल जो बहुत आसानी से बना सकते हैं घर में गड़ा ही रुटत दिया गरम में तेल डाला है अपने को सब्सक्राइब कर सकते हैं रिफाइंड आये लिया फिर और थोड़ा समयने आधित छोटी चमच फल्दी डाला फिर उसमें पोहर इसको थोड़ा फ्राइब करेंगे कि अब यार मैं अब मैं फ्राइब कर रहे हैं कि मेडियम तो हाइब कर लिया इसको फ्राइब करने में लगा चार से पांच मिना तक इसे देखें कुर्पुरा आऊ गया है अब मैंने इसको एक अलग प्लेट में रख लूँगी फिर मैंने थोड़ा इस प्राइब कर लूँगी मैंने एक एक करके सारा फ्राइब कर लिया है अब मैं इसमें थोड़ा से तड़कर लगाओंगी तो थोड़ा करीट अब बडान देल दिए तो थोड़ा काजीव और आप कोट मीठा खाना पसंदाग्ट इसमें इसमें बडाल सकते हैं और एक चम्मच मैंने इसमें लाल मिल्च डाल लाल मिल्च के बावगर डाल हुआ और ज्यादा तीखा खाना पुस्ट करते हैं तो और भी डाल सकते हैं इसको मैं थोड़ा फ्राइ करोंगे अभी अपने डाल सकते हैं अब मैं अब इसमें सारा जो इतना फ्राइ की थे सारे डाल दूंगे इसको डाल पे और अच्छे से मिलाओंगे और इसको आप साम को चाय के साथ खा सकते हैं या फिर वेसे भी बच्चों को भी बहुत पिसंद आएगा आप मैंने सारे को अच्छे से मिला लिया यह देखे अमार नमकिन फोमेड नमकिन बनके तयार होते हैं अब आप इसको कोई जार में या कोई भी डिगवे में रख दे और इसको अच्छे से एक हपते तो खा सकते हैं झाल